पाठ दो, वर्ण। पाठ विवरण, वर्ण, वर्णों के प्रकार, वर्णमाला। जब हम बोलते हैं तो हमारे मुँह से कुछ ध्वनियाँ निकलती हैं। गमला, किसान। उपरोक्त चित्रों के नाम बोलने पर हमारे मुँह से निकलने वाली ध्वनियाँ हैं। गमला बराबर ग जमा अ जमा म जमा अ जमा ल जमा आ। किसान बराबर क जमा ई जमा स जमा आ जमा न जमा अ। इन ध्वनियों के और टुकड़े नहीं किए जा सकते। भाषा की वह छोटी से छोटी ध्वनि जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते, वर्ण कहलाती है। वर्णों के प्रकार। वर्ण दो प्रकार के होते हैं। एक, स्वर। दो, व्यंजन। एक, स्वर। स्वरों को बिना किसी वर्ण की सहायता के बोला जा सकता है। हिंदी भाषा में स्वरों की संख्या ग्यारह होती है। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। दो, व्यंजन। व्यंजनों को बोलने के लिए स्वरों की सहायता ली जाती है। हिंदी भाषा में व्यंजनों की संख्या तैंतीस है। क क, ख, ग, घ, अ, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, अ, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह। यह भी जानो, सभी व्यंजनों में अ की ध्वनि जुड़ी होती है, जैसे क जमा अ बराबर क। यदि किसी व्यंजन में से अ की ध्वनि निकाल दी जाए तो वह व्यंजन आधा रह जाता है, जैसे क घटा अ बराबर क। लेकिन यदि क और अ को जोड़ दिया जाए तो फिर पूरा क हो जाता है, जैसे क जमा अ बराबर क। उपरोक्त वर्णों के अतिरिक्त हिंदी भाषा में कुछ वर्ण और भी हैं, जैसे अंग, अ तथा अह वर्णों को अयोगवाह कहते हैं। क्ष, त्र, ज्ञ तथा श्र वर्णों को संयुक्त व्यंजन कहते हैं। ये वर्ण दो वर्णों से मिलकर बने हैं, जैसे क्ष बराबर क जमा श, कक्षा पक्ष, त्र बराबर त जमा र, पत्र मित्र, ज्ञ बराबर ज जमा य, ज्ञान विज्ञान, श्र बराबर श जमा र, श्रम श्री।
अड़ तथा अड़ वर्णों को अतिरिक्त वर्ण कहते हैं। ये ड तथा ढ के विकसित रूप हैं। वर्णमाला। प्रत्येक भाषा में अनेक वर्ण होते हैं। हिंदी की वर्णमाला स्वरों तथा व्यंजनों के व्यवस्थित क्रम से बनी है। हिंदी की वर्णमाला में कुल 48 वर्ण होते हैं। हमने सीखा, भाषा की वह छोटी से छोटी ध्वनि जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते, वर्ण कहलाती है। वर्ण दो प्रकार के होते हैं, स्वर तथा व्यंजन। स्वर 11 और व्यंजन 33 होते हैं। सभी व्यंजनों में अ की ध्वनि जुड़ी।